खेट की तिजारी भी अपन लग करने हैं, तो खेट की तिजार भी या शामान जैसे अपन खेटी करने, दो तीन बार जो ताइघ कर थन, पाटा चला थन, बस ऐसी करने हैं, परे में गुबर की खाद 20 कुंटल, या केचो खाद 7 क, शाट कुंटल, एक एकर में प्रोब करे जा गोपर खाट के नेचे ये एक कंपोस्ट खाट होते हैं अधी कंपोस्ट खाट सही मात्र में नहीं है तो सिर्फ अगर अपन रसाइनीख खाट के उपव्योंकर था तो इमें रोक जाते हैं अजी खेट में पर्यापत नमी नहीं आई तो बवाई के पहले वो में एक सिचाई हलका सिचाई कर देए जे में से अपन के जिन अंकृत बीज है व भीज जुए तो खेट में डालते से वा उला नमी मिले और वत्त जा रह जाए और अगर अपन ऐसे नहे करन बेगर से चाय के गर डालतान तो सूख हमें जो है तो अपन के अंकृत बीज सूख जाए फिर बीजन खाए अपन एक कतार से कतार में लगाने है ये आठ इंच की दूरी पर ले लगाए जाते है एक खेलाई का पनला एक कोधारी की जरुरुत पढ़ी, एक रस्सी की जरुरुत पढ़ी और बोर रस्सी में अपन बीच बीच में आठाट इंच की दूरी में कोई भी निशान लगाई सकते हैं। या रशी है, या कागज है, या पनी है, कुछ भी ऐसे अपन देख के समझ सकें कि यह 8 इंच की दूरी पे जी निसान है, और कुदाली से अपन 1 से 1.5 इंच के एक गहरी नाली टाइप में बनाएं, और ये में 8-8 इंच की दूरी में दूदू बीज जो है तो डाला जाएं, एक हे बाद वोलग पीछे से मिट्टी में ढग दें, एक सप्ता है बाद, अपन खेतल भूम के देखते हैं, और जोन जगहे में अधी पाउधन नहीं निकल लिया है, वह जगहे में अपन नए बीज डाल सकते हैं.